अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। तो यह है गोल्ड का चार्ट। 2480 डॉलर के आसपास तकरीबन गोल्ड कल चला गया था। वहाँ से क्रैक होता हुआ गोल्ड ने तकरीबन लोज बनाए 2438 डॉलर के आसपास। Yesterday we had our sell signal in gold. Our sell signal initiated around here. 2451 dollar के आसपास हमारा सेल सिग्नल इनिशिएट हुआ था। 2439 का टारगेट था। Almost we booked almost at the lowest point of the day. Yes, that is just a coincidence, we did not plan that that was the low. हमने कोई ऐसा प्लान नहीं किया था कि वो जहाँ जहाँ हम बुक करेंगे वहीं लो होगा। That was just a coincidence. तो कल हमारा सिग्नल 2451 पे सेल होके 2439 तक हमने प्रॉफिट बुक किया। अनफॉर्चुनेटली यहीं से ही मार्केट ऊपर चला गया। In fact I was expecting तकरीबन 2430 तक एक बार गोल्ड प्राइसेस चला जाए, बट ऐसा हुआ नहीं। थोड़ा सा गोल्ड अभी भी बायर्स की तरफ झुका हुआ है thanks to dollar index. Dollar index में जिस तरीके के क्रैक आ रहे हैं उसको उससे गोल्ड को काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। Gold wanted to crash yesterday but his friend dollar index did not let it crash. अभी फ़िलहाल जो है 2453 डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं, फ्लैट जोन में है। कल अच्छा खासा गोल्ड वीक जोन में चला गया था 2445 तोड़ के, बट अभी फ़िलहाल जिस तरीके से रिकवरी हुई है उसकी वजह से गोल्ड फ्लैट जोन में है। तो आज का सपोर्ट है 2437 डॉलर का। 2437 will act as support now. Resistance है आज का 2465 डॉलर। ट्रेंड है फ्लैट, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं सिल्वर की तरफ। सिल्वर भी कल हमारा सेल था। We have sold silver around here 2461 के आसपास। Our target was 2431, 61 पे सेल था, 31 पे टारगेट था हमारा। We booked around here. उसके बाद नीचे अच्छा गया था, 2717 तक गया था, बट अगेन ये रिकवरी हो गई है। रिकवरी बहुत क्रूशियल रिकवरीज हो रही हैं। I was not expecting any recovery at all, but recovery हो गई है। अगेन सिल्वर भी फ्लैट जोन में चला गया है। एक अच्छा वीक जोन में कल आ गया था silver, but now again silver have entered in flat zone. Support है आज का 2740 का, रेजिस्टेंस है आज का 28 डॉलर का। ट्रेंड इसका फ्लैट हो चुका है, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं क्रूड ऑयल की तरफ।
क्रूड ऑयल चल रहा है सतहत्तर डॉलर सोलह सेंट। कल के लेवल्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। These are the yesterday's levels which you are seeing on screen right now. तो वीक जोन में चला गया है because 7760 was broken. तो आज का रेजिस्टेंस है 78 डॉलर का और 20 सेंट्स का। सपोर्ट है आज का 75.80 का। ट्रेंड हो चुका है वीक, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं अब यूरो की तरफ। Thanks to dollar index euro के मज़े ही मज़े हैं। Euro is enjoying a lot of buying since so many days because of euro. अभी फ़िलहाल दस दस के आसपास चल रहा है। आज का सपोर्ट है 970 का, रेजिस्टेंस है आज का 1060 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव है और जब तक पॉजिटिव है जब तक डॉलर इंडेक्स वीक जोन में है। डॉलर इंडेक्स के लेवल्स Market Commentary के अंदर आते हैं। पेड सिग्नल्स और Market Commentary की जानकारी आप मेरी वेबसाइट से ले सकते हैं या फिर मेरी टीम को व्हाट्सएप कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। चलते हैं अब ब्रिटिश पाउंड पे। 28.95 का कल मैंने आपको रेजिस्टेंस दिया था, ब्रीच नहीं हुआ 28.95 का रेजिस्टेंस। ये हाई बना कल 28.63 तक के ही हाई बने। 27.90 का सपोर्ट था, 27.90 के लोज भी नहीं बने। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं क्या है। आज का सपोर्ट है सत्ताईस अट्ठाईस सौ का, रेजिस्टेंस एट 2870 का। ट्रेंड इसका फ्लैट हो चुका है, अभी फ़िलहाल फ्लैट जोन में है। 2800 के नीचे जाता है तो एक अच्छी वीकनेस आ सकती है, 2870 के ऊपर आ सकता है तो फिर एक तेज़ी देखने को मिल सकती है ब्रिटिश पाउंड में। वैसे ब्रिटिश पाउंड के लिए थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, आज जो है ब्रिटिश ब्रिटेन का जीडीपी डेटा है, एक घंटे बाद ही है अभी से, तो कुछ भी आप पोजीशन ले रहे हैं ब्रिटिश पाउंड में प्लीज़ संभाल के लीजिएगा because today we have major data from Britain. चलते हैं अब बिटकॉइन की तरफ।
यह है बिटकॉइन, उनसठ हज़ार पाँच सौ का सपोर्ट था कल, सपोर्ट टूटा यहाँ पे और यहाँ से तकरीबन आपको ऑलरेडी पंद्रह सौ डॉलर की गेन्स मिल चुक-, मिल चुकी है। तो आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं। आज का सपोर्ट है छब्बीस हज़-, छप्पन हज़ार आठ सौ डॉलर का, रेजिस्टेंस है उनसठ हज़ार सात सौ डॉलर का। ट्रेंड हो चुका है वीक, बट अगर उनसठ हज़ार सात सौ जाता है और सस्टेन करता है तो ज़रूर बिटकॉइन पॉजिटिव जोन में जा सकता है। एथेरियम की तरफ चलते हैं। सपोर्ट था हमारा छब्बीस सौ तीस, ऑलमोस्ट ब्रीच हो चुका है, तो level will have to be change now. आज का सपोर्ट है पच्चीस सौ अस्सी डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का सत्ताईस सौ डॉलर का। ट्रेंड इसका भी वीक हो चुका है, इसमें थोड़ा सा रेंज कम है मार्केट का, तो इसलिए इसके लेवल जो है थोड़े पास है, अनलाइक बिटकॉइन जिस जो काफ़ी बड़ी जोन में है। बाकी पेड सिग्नल्स की जानकारी और Market Commentary की जानकारी वेबसाइट पे देखी जा सकती है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने, कोई भी क्वेरी है आप उनसे सुलझा सकते हैं। लाइव डेटा और ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट मेरे Whatsapp channel और Telegram channel पे आता है। मैं Twitter पे भी अपडेट करता हूँ, सारी की सारी जानकारी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। लाइव स्ट्रीम भी करता हूँ मैं जब मेजर डेटा आता है, जैसे कि कल सीपीआई डेटा आया था, परसों पीपीआई डेटा आया था, तो डेटा से पहले हमने लाइव स्ट्रीम की थी। तो लाइव स्ट्रीम ज्वाइन करने के लिए मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।